Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग environment and sustainable development chapter को आगे बढ़ाएंगे। इससे पहले हमने इस चैप्टर में एनवायरनमेंट का मतलब पढ़ा था और हमने ये चीज़ सीखी थी कि हम एनवायरनमेंट से सारी चीज़ें लेते हैं बट इन इन रिटर्न हम एनवायरनमेंट को कुछ भी नहीं देते, नहीं देते हैं, हम उन्हें वेस्ट देते हैं, हम उन्हें पॉल्यूशन देते हैं एनवायरनमेंट को, लेकिन लेने के समय पर फल फ्रूट सब कुछ याद आ जाता है हमें। तो वो चीज़ हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ी थी। आज की इस वीडियो में गाइस और इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे, लेकिन पढ़ाने से पहले अगर चैनल पर आप पहली बार आए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करो, और अगर वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर लाइक करना, और अपने डाउट आप मेरे से youtube पर या फिर इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey, वहाँ पूछ सकते हो। अब आते हैं गाइस हम अपने टॉपिक पर, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं कि क्या रीज़न है जो हमारा एनवायरनमेंट डिग्रेड हो गया है। Degradation हमारे एनवायरनमेंट में क्यों हो रही है कि हमारा एनवायरनमेंट घटता चला जा रहा है, बर्बाद होता चला जा रहा है। तो वो कहते हैं reversal of demand and supply relationship. पहले के समय में क्या होता था गाइस, जो एनवायरनमेंट से हम डिमांड करते थे वो कम होती थी, सप्लाई बहुत ज़्यादा होती थी। एनवायरनमेंट हमें चीज़ें दे रहा था लेकिन हम कंज्यूम करने के लिए कम लोग थे, ठीक है। पॉल्यूशन कम होता था, एनवायरनमेंट उसे अब्जॉर्ब कर लेता था, पता नहीं चलता था, इतनी ज़्यादा गाड़ियाँ नहीं होती थी, इतना ज़्यादा सब कुछ नहीं होता था। तो यानी कि जो हम इन रिटर्न अपने एनवायरनमेंट को देते हैं, पॉल्यूशन, वेस्ट, वो उसके एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी के अंदर था। लेते क्या है हम सारे रिसोर्सेज, वो भी उसके रीजनरेशन से कम थे, यानी कि हम जितना यूज करते थे एनवायरनमेंट हमें उतना और ज़्यादा तब तक बना के दे देता था, यानी कि हमारा जो रिसोर्स एक्सट्रैक्शन था, उससे लेना था, वो हमेशा विद इन उसके रीजनरेशन कैपेसिटी था, ठीक है, वो बना भी देता था। लेकिन अभी जो है पहले के समय से अभी सब कुछ उल्टा हो गया। पहले हम लोगों की डिमांड कम थी, सप्लाई ज़्यादा थी, एनवायरनमेंट हमें हर एक चीज़ दे रहा था। अभी पॉपुलेशन इतनी तेज़ी से बढ़ रही है, एडवांस टेक्नोलॉजी आ रही है, फैक्ट्रीज बढ़ रही हैं, जिसकी वजह से गाइस हम एनवायरनमेंट से डिमांड बहुत ज़्यादा करने लग गए हैं और वहाँ पर सप्लाई क्या हो गई है, कम हो गई है। आप देख ही रहे हो पॉपुलेशन कितनी तेज़ी से बढ़ रही है, जिसकी वजह से आज की डेट में इतनी कार्स है कि पॉपुलेशन मतलब इतनी ज़्यादा हो गई है कि कार्स बहुत ज़्यादा हो गई है, कार्स ज़्यादा हो गई तो पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो गया, और पॉल्यूशन इतना ज़्यादा हो रहा है कि एनवायरनमेंट उसे एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा। इवन दिल्ली में रहने पे तो आप ये समझ लो कि पॉल्यूशन इतना एवरी टाइम रहता है कि आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम होनी बड़ी लाजमी है। तो ये है कि भाई एनवायरनमेंट उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा जो हम उसे वेस्ट दे रहे हैं। वेस्ट क्या दे रहे हैं, पॉल्यूशन दे रहे हैं।
अब बात करते हैं उससे लेने की, जब हम उससे रिसोर्स लेते हैं तो वो हम उससे इतना ज़्यादा ले रहे हैं कि उसको टाइम ही दे रहे हैं कि वही वो रीजनरेट करे। तो ये रीज़न है गाइस जिसकी वजह से हमारा एनवायरनमेंट डिग्रेड हो रहा है। तो जो पहले डिमांड कम होती थी, सप्लाई ज़्यादा होती थी, आज की डेट में डिमांड इतनी बढ़ गई है कि सप्लाई बेचारी कम रह गई है, जिसकी वजह से हमारे एनवायरनमेंट को डिग्रेड होना पड़ रहा है। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं guys, global warming. Global warming, global warming के बारे में आप सभी जानते हो। ग्लोबल वार्मिंग का मतलब क्या होता है? ग्लोबली हमारे एटमॉस्फेयर में जो गर्मी आ रही है, इसी को बोलते हैं ना ग्लोबल वार्मिंग। अरे गर्मी पहले तो इतनी नहीं होती थी, अब बहुत होने लग गई है, यही होता है ग्लोबल वार्मिंग, राइट। लेकिन इसके पीछे का रीजन क्या है? हम ही लोग हैं इसके पीछे का रीजन। कैसे गाइस? ये देखो, increase in the average temperature of earth atmosphere and ocean, इसको तो ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, यानी कि हमारे एटमॉस्फेयर में जो एवरेज बढ़ जाता है उसे ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, जो कि 6 डिग्री सेल्सियस एंड 1.1 फ़ारेनहाइट है, ठीक है, जो इंक्रीमेंट हो रहा है, जो कि काफी ज्यादा है। लेकिन इसका रीजन क्या है? रीजन है बर्निंग ऑफ कोल। कोयला कौन चला रहा है, यूज कौन कर रहा है? हम ही लोग। पेट्रोलियम प्रोडक्ट हम ही लोग यूज कर रहे हैं, गाड़ियां जो पेट्रोल पे चल रही हैं हम ही लोग कर रहे हैं, जिसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड गाइस इतनी मात्रा में हो जाती है कि गर्मी एटमॉस्फेयर में आ जाती है। And the third reason is deforestation. जो हम लोग पेड़ काट रहे हैं, अपने जंगलों में जो पेड़ हैं उन्हें खत्म कर डाल रहे हैं, ग्रीनरी खत्म कर रहे हैं, that is also the reason कि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बहुत ज़्यादा हो रही है और ऑक्सीजन कम होती जा रही है, जिससे ग्लोबल वार्मिंग आ रहा है। या फिर guys methane gas in animal waste, जो मीथेन गैस छोड़ी जाती है एनिमल वेस्ट में पाई जाती है, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। So there are many other reason जिसकी वजह से ग्लोबल, ग्लोबली हमें क्या हो रहा है, एटमॉस्फेयर बढ़ता, एटमॉस्फेयर में जो टेम्परेचर है वो बढ़ता नजर आ रहा है। इसका इफेक्ट क्या है गाइस? इफेक्ट ये है कि आपको हर जगह पर तूफान आते हुए नजर आ रहे हैं। दूसरा इफेक्ट क्या है, आपको बहुत सारे जो ओशियंस है वो पिघलते हुए नजर आ रहे हैं, बहुत सारी बीमारियां स्पेसिफिकली मलेरिया, डेंगू वगैरह बहुत सारी फैल रही हैं। एंड जो हमारे स्पेसिफिक एनिमल होते थे जैसे पोलर बियर हो गया, वो सब प्रजाति जो ठंड में रहती थी, जो बर्फ में रहती थी, वो खत्म होती नजर आ रही है क्योंकि बर्फ पिघल रही है, ओशियंस खत्म हो रहे हैं, ठीक है, तो इसके बहुत नुकसान भी हो रहे हैं। अब बात करते हैं गाइस ओजोन डिप्लेशन की। ओजोन डिप्लेशन का मतलब सब समझते हैं, आज के टाइम में सब लोग सनस्क्रीन यूज कर रहे हैं ताकि अपने हाथों को यूवी रेज से बचाएं, हमें स्किन कैंसर ना हो जाए। ओजोन डिप्लेशन कहते हैं किसे गाइस? हमारे अर्थ के आसपास एक ओजोन लेयर होती है जिसके अंदर होल हो रखा है और वहां से यूवी रेज आती है जिसे अल्ट्रावायलेट रेज कहते हैं, जो हमें नुकसान पहुंचाती है, जिसकी वजह से स्किन कैंसर हो सकती है और अदर बीमारियां हो सकती है, राइट। बट वो होल किसकी वजह से हो रहा है? हमारी वजह से। हम ही तो हैं जो अपने एनवायरनमेंट को इतना खराब कर रहे हैं।
सबसे पहले meaning destruction of ozone in the ozone layer due to the presence of chlorine. Chlorine की प्रेजेंस, और वो क्लोरीन कहाँ से आता है? From man made chlorofluorocarbon and other factors. तो ये जो क्लोरीन आ रहा है ना, ये कहाँ से आ रहा है? मैन मेड क्लोरोफ्लोरोकार्बन से। और ये कहाँ पाया जाता है गाइस? ये हमारे फ्रिज की गैस जो रिलीज होती है, एसी की जो रिलीज होती है, और आज की डेट में सबके घर फ्रिज है, सबके घर एसी है। तो आप सोच सकते हो कि कितना मात्रा में ये गैस जो है आपकी क्लोरीन छोड़ी जाती है, जिसकी वजह से हमें यूवी रेस का सामना करना पड़ता है और स्किन कैंसर से लेके अलग-अलग बीमारियां उससे हो रही है। जिसके लिए एक आया था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या था गाइस? यूएन के देश ने आ, ये 2013 में, यस बाय 2013 में उन लोगों ने, काफ़ी सारे देशों ने ये मिलकर तय किया था, एक एग्रीमेंट पर साइन किया था कि हम लोग 2013 तक आते आते, मतलब पहले साइन किया गया था, लेकिन उन्होंने ये बोला था कि हम 2013 तक आते आते हमारा देश तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन यूज करना बंद कर देगा। बट ऐसा हुआ नहीं है कि उन्होंने कोई बंद कर दिया हो। क्यों बंद कर देगा? क्योंकि पता तो चल रहा था कि नुकसान इससे सब देशों को हो रहा है। अर्थ हमारी घूमती है तो सब देशों को इसका नुकसान हो रहा है। तो काफी सारे, इंडिया भी इसका एक पार्ट है गाइस, जिसने इस एग्रीमेंट पे साइन किया था कि हम लोग क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है यूज करना बंद कर देंगे, बट आज तक नहीं हुआ है, ये हम सभी जानते हैं। बट उस एग्रीमेंट को किस नाम से जाना जाता है? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के नाम से उसे जाना जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमारे एनवायरनमेंट में हो रही है, और आप लोगों को पता होना चाहिए जैसे कि ये सारी चीज़ें क्रिएटेड बाय द ह्यूमन है, मैन मेड है। कोई भी एनवायरनमेंट हमें नुकसान नहीं पहुंचा रहा जब तक कि हम ही उसको नुकसान पहुंचाने में लगे हैं। तो गाइज आई होप आपको ये टॉपिक समझ आए होंगे, और अगर समझ आए तो वीडियो को लाइक करे बिना मत जाइए, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। डाउट इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.